हेलो दोस्तों, स्वागत है आपका अपने चैनल Exam Is On पे। तो फिर से मैं हाजिर हूँ 13 जनवरी 2021 के इंपॉर्टेंट इवेंट्स के साथ। ये वीडियोस हमारी पेंडिंग थी, इनको हम कवर कर रहे हैं। वीडियोस ध्यान से देखिए क्योंकि लास्ट में आपको दो क्वेश्चंस के जवाब देने हैं। आज का पहला क्वेश्चन है, स्वामी विवेकानंद जी की बर्थ एनिवर्सरी को सेलिब्रेट करने के लिए इंडिया द्वारा हर वर्ष नेशनल यूथ डे यानी राष्ट्रीय युवा दिवस किस डेट को मनाया जाता है? तो राष्ट्रीय युवा दिवस ये मनाया जाता है ट्वेल्थ जनवरी, बारह जनवरी को राष्ट्रीय युवा दिवस मनाया जाता है। ये देख लीजिए, स्वामी विवेकानंद जी की बर्थ एनिवर्सरी को सेलिब्रेट करने के लिए हर वर्ष इंडिया द्वारा नेशनल यूथ डे राष्ट्रीय युवा दिवस मनाते हैं बारह जनवरी को। देखिए 1985 में first time national youth day मनाया गया था। पर्पस क्या है? स्वामी विवेकानंद जी की जो आइडियोलॉजी है, फिलॉसफी है, उसको स्प्रेड करना ऑल ओवर कंट्री में। इस बार का जो नेशनल यूथ डे है उसका थीम क्या है? Channelising youth power for nation building. क्या है theme? Channelising youth power for nation building. Swami Vivekananda ji ने रामकृष्ण मठ और रामकृष्ण मिशन लॉन्च किए थे कब? 1897 में। तो रामकृष्ण मिशन की स्थापना की थी 1897 में, साथ ही साथ रामकृष्ण मठ इसकी भी स्थापना की थी 1897 में। उसके बाद यानी एक वर्ष बाद ही उन्होंने बेलूर मठ की स्थापना कर दी 1898 में। तो राष्ट्रीय युवा दिवस 12 फरवरी। नेक्स्ट क्वेश्चन है, WTO world trade organisation में जो इंडिया की seventh trade policy review meeting हुई है, मतलब उसका सेकंड सेशन हुआ है, उसको हेड किसने किया है? तो WTO में इंडिया की seventh trade policy review meeting के सेकंड सेशन को हेड किया है अनूप वाधवन ने। किसने? अनूप वाधवन। ये देख लीजिए, रिसेंटली अनूप वाधवन द्वारा seventh trade policy review meeting के सेकंड एडिशन को हेड किया गया है। यहाँ WTO world trade organisation द्वारा इंडिया की ट्रेड पॉलिसी का एनालिसिस किया जा रहा था, यानी रिव्यू किया जा रहा था। तो सेवेंथ टाइम किया जा रहा है इंडिया की ट्रेड पॉलिसी रिव्यू मीटिंग को। इसका सेकंड सेशन है, इसको अनूप वाधवन ने हेड किया है। ट्रेड पॉलिसी रिव्यू का मेन पर्पज ये है कि WTO compliance India की ट्रेड पॉलिसी है या नहीं, इसीलिए इसका रिव्यू किया जाता है हर बार। पिछली बार सिक्स जो आपका सिक्स था, छठवां ट्रेड पॉलिसी रिव्यू था, वो 2015 में हुआ था, आप याद रखिएगा। WTO की बात करें, वर्ल्ड ट्रेड ऑर्गेनाइजेशन 1995 में इसको मरक्केश एग्रीमेंट के द्वारा स्थापित किया गया था। इसने किसको रिप्लेस किया था WTO ने? तो GATT, general agreement on tariffs and trade, GATT को रिप्लेस कर दिया था। गैट की स्थापना हुई थी 1948 में। WTO का हेडक्वार्टर है जिनीवा, स्विट्जरलैंड में, और टोटल 164 मेंबर हैं। लास्ट 2016 में बना था अफगानिस्तान। तो आप देखिएगा, जो WTO में इंडिया की seventh trade policy review meeting का सेकंड एडिशन था, उसको अनूप वाधवन ने हेड किया था। नेक्स्ट क्वेश्चन है, आईसीसी बोर्ड में बीसीसीआई के रिप्रेजेंटेटिव के तौर पर ऑफिशियल तौर पर किसे नामित किया गया है? तो बीसीसीआई के ऑफिशियल रिप्रेजेंटेटिव बने हैं जय शाह। कौन बने हैं? जय शाह। ये देख लीजिए, ये हैं जय शाह, अमित शाह जी के पुत्र हैं। Recently international cricket control board इसकी मीटिंग थी, उसमें बीसीसीआई द्वारा ऑफिशियल नॉमिनेशन या फिर ऑफिशियल रिप्रेजेंटेटिव बनाया गया है जय शाह को। इनको क्यों बनाया गया है? क्योंकि सौरव गांगुली जी को हृदयघात हुआ है, यानी कि हार्ट अटैक हुआ है, बीमार हैं, इसलिए उनको जय शाह को बीसीसीआई द्वारा आईसीसी बोर्ड की मीटिंग में ऑफिशियल रिप्रेजेंटेटिव बनाया गया है। बीसीसीआई बात करते हैं, board of control for cricket in India, 1928 में स्थापना हुई थी। हेडक्वार्टर है इसका वानखेड़े स्टेडियम मुंबई में। इस समय थर्टी नाइन्थ बीसीसीआई प्रेसिडेंट कौन है? सौरव गांगुली। और सेक्रेटरी कौन है? जय शाह, जिन्होंने आईसीसी बोर्ड में इंडिया को मतलब बीसीसीआई को रिप्रेजेंट किया। नेक्स्ट क्वेश्चन है, रिसेंटली इंडिया के एफर्ट को देखते हुए, यानी कोविड नाइन्टीन पेंडेमिक के खिलाफ इंडिया के एफर्ट को देखते हुए किस कंट्री द्वारा इंडिया के लिए official development assistance loan announce किया गया है 2113 करोड़ का, यानी 2113 करोड़ का official development assistance loan announce किया है जापान ने। किसने अनाउंस किया है? जापान ने। ये देख लीजिए, रिसेंटली जापान द्वारा इंडिया के कोविड नाइन्टीन पेंडेमिक एफर्ट को देखते हुए official development assistance loan announce किया गया है 2113 करोड़, याद रखिएगा 2113 करोड़ का। देखिए जापान और इंडिया के बीच में बायलैटरल यानी द्विपक्षीय डेवलपमेंट कोऑपरेशन काफ़ी समय से है, 1958 से, तो उसको देखते हुए जापान द्वारा ये 2113 करोड़ का ऑफिशियल डेवलपमेंट लोन प्रोवाइड किया गया है असिस्टेंस के तौर पर। जापान की बात करें तो कैपिटल क्या है? टोक्यो। करेंसी क्या है? Japanese yen. प्राइम मिनिस्टर कौन है? योशिहिदे सुगा, रिसेंटली अपॉइंट हुए हैं। और एम्परर कौन है? तो नरोहितो। नरोहितो जब से एम्परर बने हैं तब से जापान में रीवा एरा, रीवा एरा स्टार्ट हो गया है। ये जापान आप मैप में देख लीजिए। नेक्स्ट क्वेश्चन है, ministry of road transport and highways द्वारा हर वर्ष किस महीने में national road safety week observe किया जाता है? तो ministry of road transport and highways January month के सेकेंड वीक को नेशनल रोड सेफ्टी वीक के रूप में ऑब्जर्व करती है। देख लीजिए, recently ministry of road transport and highways द्वारा जनवरी के सेकेंड वीक को नेशनल रोड सेफ्टी वीक के तौर पर ऑब्जर्व किया गया। तो आप याद रखिएगा, इसके साथ ही यानी सेकंड जो वीक है जनवरी का उसको नेशनल रोड सेफ्टी वीक कहा गया है। और ministry of road transport highways ने कहा है कि national road safety month observe किया जाएगा एटीन्थ जनवरी से लेकर सेवनटीन्थ फरवरी तक। ये जरूर याद रखिएगा, ये डेट स्पेसिफिक याद रखिएगा। नेशनल रोड सेफ्टी मंथ 18 जनवरी से लेकर 17 फरवरी तक चला जाएगा। बात करें अगर ministry of road transport highways की, तो मिनिस्टर कौन है इस समय? नितिन गडकरी। नेक्स्ट क्वेश्चन है, जिगमेट डोलमा, जिगमेट डोलमा, इन्होंने ढाका मैराथन 2021 में फोर्थ पोजीशन हासिल की है। आपको बताना है जिगमेट डोलमा किस इंडियन स्टेट या फिर यूनियन टेरिटरी से बिलोंग करती हैं? तो ये लद्दाख से बिलोंग करती हैं जिगमेट डोलमा। ये देख लीजिए, ये हैं जिगमेट डोलमा, इन्होंने ढाका मैराथन 2021 में फोर्थ पोजीशन हासिल किया है इंडिया की तरफ से। इंडिया को बिलोंग करती थी कहाँ से? लद्दाख से। लद्दाख में स्टेट पुलिस ऑफिसर हैं जिगमेट डोलमा, इन्होंने ढाका मैराथन में फोर्थ पोजीशन हासिल की है। इससे ज़्यादा इंपॉर्टेंट ये है कि जो ढाका मैराथन हुई है उसमें मेंस कैटेगरी में किसने जीता है? हिशम लकोही, मोरक्को से बिलोंग करते हैं। और वुमेन्स कैटेगरी में किसने जीता है? तो अंजेला जिम असुंडे, जो कि केन्या से बिलोंग करती हैं। ये तो हो गई Dhaka marathon all over world level पे बात करें। अगर सिर्फ सार्क कंट्रीज की बात करें तो उसको जीता है बहादुर सिंह ने, ये इंडिया से बिलोंग करते हैं, यहाँ पर देखिएगा। तो सार्क कंट्रीज में ढाका मैराथन बहादुर सिंह ने जीती है। वहीं अगर फीमेल कैंडिडेट की बात करें तो पुष्पा भंडारी ने जीती है वुमेन्स कैटेगरी में सार्क कंट्रीज की ढाका मैराथन। तो ये कम से कम ये तीन नाम तो याद रखिएगा, जिगमेट डोलमा, बहादुर सिंह और ये आपकी पुष्पा भंडारी। बांग्लादेश ने ये ढाका मैराथन ऑर्गेनाइज की है, तो बांग्लादेश के विषय में बात कर लेते हैं। ढाका इसकी कैपिटल है। पीएम कौन है? शेख हसीना। और प्राइम मिनिस्टर सॉरी प्रेसिडेंट कौन है? अब्दुल हामिद। ढाका की करेंसी क्या है? बांग्लादेशी टका। वैसे टका ही चलती है यहाँ पे। नेक्स्ट क्वेश्चन है, इक्रा के एमडी एंड सीईओ कौन है? तो इक्रा के मैनेजिंग डायरेक्टर और चीफ एग्जीक्यूटिव ऑफिसर हैं एन शिवरामन। ये न्यूज़ में इसलिए था क्योंकि इक्रा ने कहा है कि फाइनेंशियल ईयर 2022 यानी वित्तीय वर्ष 2022 के दौरान इंडिया की जीडीपी ग्रोथ रेट 10.1% रहेगी, 10.1% रहेगी। हालांकि पिछले वर्ष के लिए यानी फाइनेंशियल ईयर 21 के लिए इन्होंने कहा है कि इंडिया की जीडीपी 7.8% कॉन्ट्रैक्ट कर जाएगी, यानी कि फाइनेंशियल ईयर 2021 के लिए इंडिया की जीडीपी ग्रोथ रेट माइनस 7.8% रहेगी और इस वर्ष के लिए फाइनेंशियल ईयर 2020 के लिए कितनी रहेगी? 10.1%। ये प्लस का और ये माइनस का। कुछ समय पहले ही आईएचएस मार्केट ने कहा था कि फाइनेंशियल ईयर 2020 में इंडिया की जीडीपी ग्रोथ रेट 8.9% रहेगी और अब इक्रा ने कह दिया है। इक्रा की बात करें तो investment information and credit rating agency Moody's से रिलेटेड है। 1991 में स्थापना हुई थी। इक्रा का हेडक्वार्टर कहाँ है? गुरुग्राम में इसका हेडक्वार्टर है। एमडी एंड सीईओ कौन है? एन शिवरामन। नेक्स्ट क्वेश्चन है, बिंदु सागर लेक रिसेंटली ये काफ़ी ज़्यादा न्यूज़ में थी। आपको बताना है बिंदु सागर लेक किस स्टेट में स्थित है? तो बिंदु सागर लेक ओडिशा में स्थित है। चर्चा में इसलिए थी क्योंकि क्लीन बिंदु सागर इनिशिएटिव लॉन्च किया था किसने? धर्मेंद्र प्रधान ने। याद रखिएगा, धर्मेंद्र प्रधान ने ओडिशा के चीफ मिनिस्टर नवीन पटनायक के साथ मिलकर क्लीन बिंदु सागर इनिशिएटिव लॉन्च किया था। ये उड़ीसा की जो कैपिटल है भुवनेश्वर, वहाँ की लार्जेस्ट वाटर बॉडी है बिंदु सागर लेक। इसको साफ करने के लिए क्लीन बिंदु सागर अभियान लॉन्च किया है धर्मेंद्र प्रधान और नवीन पटनायक ने। लगभग सत्तर लाख लगेंगे, जो कि इंडियन ऑयल के कॉरपोरेट सोशल रिस्पॉन्सिबिलिटी फंड से दिए जाएंगे। तो Indian Oil Corporation Limited clean Bindusagar initiative का पार्ट है, आपको याद रखना है। बिंदु सागर मैंने आपको बता दिया ओल्डेस्ट लेक है, साथ ही साथ लार्जेस्ट लेक है भुवनेश्वर की, उड़ीसा में पड़ती है। उड़ीसा चर्चा में क्या था, पहली बात तो मैप में देख लीजिए, ये है उड़ीसा। इंडिया का फर्स्ट फायर पार्क उड़ीसा में ही सेटअप किया गया था। सीएम कौन है? नवीन पटनायक। इनको हीरो टू एनिमल अवार्ड मिला था पेटा द्वारा। गवर्नर कौन है? गणेशी लाल, गणेशी लाल। नेक्स्ट क्वेश्चन है, जो हमारे रोड ट्रांसपोर्ट मिनिस्टर हैं नितिन गडकरी, उन्होंने रिसेंटली एक नई पेंट लॉन्च की है, न्यू पेंट लॉन्च की है, हाईवेज में यूज़ किया जाएगा उसका। इसको डेवलप किसने किया है? तो जो नई पेंट नितिन गडकरी जी ने लॉन्च की है उसको केवीआईसी ने डेवलप किया है, Khadi and village industries commission. KVIC ने खादी प्राकृतिक पेंट लॉन्च किया है, जिसको लॉन्च किया गया किसके द्वारा? नितिन गडकरी द्वारा। तो आप देखिएगा, ये जो eco friendly non toxic paint है, इसका नाम क्या है? खादी प्राकृतिक पेंट, जिसको डेवलप किया है केवीआईसी ने और लॉन्च किसने किया है? नितिन गडकरी ने। ये काउ डंग यानी गाय के गोबर से बनाई गई है और बीआईएस प्रमाणित है, ब्यूरो ऑफ इंडियन स्टैंडर्ड द्वारा सर्टिफाइड है। तो खादी प्राकृतिक पेंट इसको केवीआईसी ने डेवलप किया है, लॉन्च किया है नितिन गडकरी ने। हाईवे में यूज किया जाएगा इसको। केवीआईसी की बात करें, Khadi and village industries commission, देखो केवीआईसी एक्ट पास हुआ था 1956 में, लेकिन इसकी स्थापना हुई थी अप्रैल 1957 में, इतना याद रखिएगा। हेडक्वार्टर इसका मुंबई में है और चेयरपर्सन कौन है? विनय कुमार सक्सेना। नेक्स्ट क्वेश्चन है, गवर्नमेंट ऑफ इंडिया द्वारा कोविड नाइन्टीन वैक्सीन के एडमिनिस्ट्रेशन के लिए एक एम्पावर्ड कमेटी बनाई गई है। आपको बताना कोविड नाइन्टीन वैक्सीन एडमिनिस्ट्रेशन के लिए जो एम्पावर्ड कमेटी है उसके चेयरपर्सन कौन है? तो इस कमेटी के चेयरपर्सन है आर एस शर्मा। कौन? R S Sharma. ये देख लीजिए, गवर्नमेंट ऑफ इंडिया ने आर एस शर्मा जो कि ट्राई के चीफ हैं, उनकी अध्यक्षता में कोविड नाइन्टीन वैक्सीन के एडमिनिस्ट्रेशन के लिए एक एम्पावर्ड कमेटी बनाई है। तो आप देखिएगा, कोविड नाइन्टीन एडमिनिस्ट्रेशन के लिए जो एम्पावर्ड कमेटी बनी है उसके चीफ हैं आर एस शर्मा। ये आर एस जो शर्मा हैं, आर एस शर्मा जी, ये ट्राई के चेयरपर्सन भी हैं। ये जो एडमिनिस्ट्रेशन के लिए कमेटी बनी है इसमें टोटल टेन मेंबर होंगे। मेगा वैक्सीनेशन ड्राइव लॉन्च कर दिया था पीएम मोदी ने। Covid nineteen vaccination all over country में किया जाएगा। तो इसका एडमिनिस्ट्रेशन, एडमिनिस्ट्रेशन कौन करेगा? एम्पावर्ड कमेटी, अध्यक्ष होंगे आर एस शर्मा। ये ट्राई के भी अध्यक्ष हैं, तो ट्राई की बात कर लेते हैं। Telecom regulatory authority of India 1997 में स्थापना हुई थी, न्यू दिल्ली में इसका हेडक्वार्टर है। चेयरपर्सन कौन है? आर एस शर्मा, राम सेवक शर्मा। और सेक्रेटरी कौन है? सुनील के गुप्ता।
फेमस पर्सनालिटीज़ है, रिसेंटली इनका निधन हो गया, शशि कुमार चित्रे और तुल्लपति कुटुंबा, पढ़ लीजिए। ये हैं शशि कुमार चित्रे, एस्ट्रोफिजिसिस्ट हैं शशि कुमार चित्रे, मुंबई से बिलोंग करते थे, रिसेंटली इनका निधन हो गया। टेरी sorry Tata Institute of Fundamental Research, इसमें काम कर चुके थे शशि कुमार चित्रे, इनका निधन हो गया। याद रखिएगा, एस्ट्रोफिजिस्ट और मुंबई से बिलोंग करते हैं। दूसरे कौन है? जाने माने जर्नलिस्ट तुल्लपति कुटुंबा राव, तुल्लपति कुटुंबा राव, इनका निधन हो गया है, आंध्र प्रदेश से बिलोंग करते थे। पद्मश्री भी मिला था, लेकिन इनकी ऑटोबायोग्राफी का नाम याद रखिएगा, जो तुल्लपति कुटुंबा राव हैं, इनकी ऑटोबायोग्राफी यानी आत्मकथा का नाम था ना कलम ना गलम। तो एग्जाम में आपसे यही पूछेंगे, ना कलम ना गलम, ये किसकी ऑटोबायोग्राफी थी? तो तुल्लपति कुटुंबा राव, जिनका रिसेंटली निधन हो गया, वो जर्नलिस्ट थे और आंध्र प्रदेश से बिलोंग करते थे। नेक्स्ट क्वेश्चन है नो योर कॉन्स्टिट्यूशन, ये कैंपेन है, रिसेंटली किसने लॉन्च किया है? तो नो योर कॉन्स्टिट्यूशन यानी अपने संविधान को जानो, ये कैंपेन लॉन्च किया है ओम बिरला। ओम बिरला जी लोकसभा के स्पीकर हैं, इनके द्वारा recently know your constitution campaign announce कर दिया गया है। इंडिया में कॉन्स्टिट्यूशन की नॉलेज हर इंसान को नहीं है, तो इसके लिए कैंपेन लॉन्च किया गया है नो योर कॉन्स्टिट्यूशन। किसने लॉन्च किया है? ओम बिरला जी ने। कॉन्स्टिट्यूशन की बात कर लेते हैं तो वर्ल्ड का लॉन्गेस्ट रिटन कॉन्स्टिट्यूशन है बी आर अंबेडकर जी, जो ड्राफ्टिंग कमेटी थी उसके चेयरपर्सन बने थे। तो कई बार एग्जाम में ये पूछते हैं ड्राफ्टिंग कमेटी का चेयरपर्सन कौन था? बी आर अंबेडकर जी चेयरपर्सन थे। हमारे संविधान को 26 नवंबर 1949 को अंगीकृत किया गया था, यानी अडॉप्ट किया गया था, और इफेक्टिव कब हुआ था? 26 जनवरी 1950 से। देखिए अभी तक इंडियन कॉन्स्टिट्यूशन में 104 अमेंडमेंट 104 संशोधन हो चुके हैं। लास्ट वाला कौन सा? एक सौ चौथवा था आपका एस सी एंड एस टी की जो लोकसभा में सीट रिजर्वेशन है उससे संबंधित था। 2020 में एक सौ चौथा संविधान संशोधन किया गया था। तो ये सारे फैक्ट इंपॉर्टेंट हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, रिसेंटली ग्रीवेंस रिड्रेसल सिस्टम को स्ट्रीमलाइन करने के लिए, आसान बनाने के लिए ई दाखिल पोर्टल किस स्टेट गवर्नमेंट ने लॉन्च किया है? तो ई दाखिल पोर्टल पंजाब गवर्नमेंट ने लॉन्च किया है, शिकायत निवारण तंत्र को आसान बनाने के लिए, ग्रीवेंस रिड्रेसल सिस्टम को आसान बनाने के लिए। ये देख लीजिए, पंजाब गवर्नमेंट द्वारा ई दाखिल पोर्टल लॉन्च किया गया है ग्रीवेंस रिड्रेसल सिस्टम को आसान बनाने के लिए। देखिए ई दाखिल पोर्टल कंज्यूमर प्रोटेक्शन एक्ट 2019 के तहत डेवलप किया गया है। आपको पता ही है इंडिया में कंज्यूमर की क्या हालत है, तो उनका जो शिकायत होती है वो काफ़ी लंबे समय तक चलती है। ई दाखिल पोर्टल के माध्यम से पंजाब गवर्नमेंट चाहती है कि जल्दी से जल्दी उनकी शिकायतों का निपटारा हो जाए, तो इसके लिए गवर्नमेंट ऑफ पंजाब ने ई दाखिल पोर्टल लॉन्च किया है। इससे आप अपनी कंप्लेन की ऑनलाइन ई फाइलिंग कर सकते हैं और उसका सॉल्यूशन पा सकते हैं। कुछ समय पहले ही पंजाब गवर्नमेंट ने बर्ड फ्लू को कंट्रोल्ड एरिया घोषित कर दिया था, यानी अपने स्टेट को पंजाब ने, पंजाब गवर्नमेंट ने कंट्रोल्ड एरिया यानी नियंत्रित क्षेत्र घोषित कर दिया था। और स्टेट डिजास्टर किसने घोषित किया था? केरल ने। इतना अंतर है। पंजाब की बात करें तो कैप, कैपिटल क्या है? चंडीगढ़, जो कि हरियाणा की भी है। चीफ मिनिस्टर कौन है? अमरिंदर सिंह। गवर्नर कौन है? वीपी सिंह बदनौर। देखिए चंडीगढ़ का नाम आया तो आप याद रखिएगा, इंडिया का, नॉर्थ इंडिया का डॉग पार्क चंडीगढ़ में और इंडिया का फर्स्ट इम्प्यूटी क्लिनिक चंडीगढ़ में ही स्थापित किया गया है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, रिसेंटली गवर्नमेंट ऑफ इंडिया ने परशुराम कुंड पिलग्रिमेज साइट के फेसलिफ्ट के लिए यानी पुनरुद्धार के लिए thirty seven point thirty seven point eight seven crore रुपए अनाउंस किए हैं। आपको बताना है परशुराम कुंड किस इंडियन स्टेट में लोकेटेड है। तो गवर्नमेंट ऑफ इंडिया ने अरुणाचल प्रदेश में स्थित परशुराम कुंड पिलग्रिमेज यानी दार्शनिक स्थल के लिए 37.87 करोड़ दिए हैं। यह अरुणाचल प्रदेश में स्थित है। तो परशुराम कुंड पिलग्रिमेज साइट यानी परशुराम कुंड दार्शनिक स्थल ये अरुणाचल के लोहित डिस्ट्रिक्ट में स्थित है और गवर्नमेंट ऑफ इंडिया ने कितना दिया इसके लिए? 37.87 करोड़। आप याद रखिएगा, लोहित रिवर के आसपास पड़ता है आपका परशुराम कुंड। परशुराम भगवान विष्णु के अवतार माने जाते हैं और परशुराम कुंड पिलग्रिमेज जो साइट है वहाँ के लिए गवर्नमेंट ऑफ इंडिया ने 37.87 करोड़ दिए हैं, यानी लगभग 38 करोड़ दिए हैं। ये अरुणाचल प्रदेश के लोहित डिस्ट्रिक्ट में है, आपको याद रखना है। अरुणाचल प्रदेश की बात करें तो मैप में आप देख पा रहे होंगे ईटानगर इसकी कैपिटल है। सीएम कौन है? पेमा खांडू। और गवर्नर कौन है? B D Mishra. Next question है, एक बुक है जिसका नाम है making of a general a Himalayan echo. ये बुक किसने लिखी है? तो making of a general a Himalayan echo, इस बुक को लिखा है कोनसम हिमालय सिंह ने। नाम भी देख लीजिए, कोनसम हिमालय सिंह, तो आपको ज़्यादा मेहनत नहीं करनी पड़ेगी। Making of a general a Himalayan echo, ये बुक लिखी गई है लेफ्टिनेंट जनरल कोनसम हिमालय सिंह और इसको पब्लिक कौन करेगा? Konark publishers private limited. Recently making of a general book को जो मणिपुर की गवर्नर हैं नजमा हेपतुल्ला, इनके द्वारा रिलीज किया गया है। ये क्वेश्चन इंपॉर्टेंट बन जाता है कि नजमा हेपतुल्ला ने making of a general book को रिलीज किया है। इस बुक में कोनसम हिमालय सिंह की कहानी है जो कि नॉर्थ ईस्ट इंडिया से फर्स्ट लेफ्टिनेंट जनरल बने थे। और कोनसम सिंह कहाँ से बिलोंग करते थे? मणिपुर से। ये हैं कोनसम सिंह, नॉर्थ ईस्ट इंडिया के फर्स्ट लेफ्टिनेंट जनरल, मणिपुर से बिलोंग करते थे। तो मणिपुर के बारे में जान लेते हैं। एन बीरेन सिंह मणिपुर के सीएम हैं। गवर्नर कौन है? नजमा हेपतुल्ला। और याद रखिएगा मणिपुर में वर्ल्ड का एकमात्र फ्लोटिंग नेशनल पार्क है केबुल लामजाओ नेशनल पार्क, जो कि लोकटक लेक में है। और लोकटक लेक कहाँ है? मणिपुर में। नेक्स्ट क्वेश्चन है, फिफ्टी फर्स्ट यानी इक्यावनवें international film festival of India, इसके दौरान फोकस कंट्री कौन सी थी? तो इक्यावनवें अंतर्राष्ट्रीय फिल्म फेस्टिवल, इसमें फोकस कंट्री थी बांग्लादेश। कौन सी थी? बांग्लादेश। रिसेंटली गोवा में इक्यावनवें international film festival of India का इनॉग्रेशन किया गया। देखिए बीस से लेके अट्ठाईस नवंबर के आसपास हर वर्ष किया जाता था, लेकिन इस बार कोविड था तो इसलिए थोड़ा सोलह से चौबीस जनवरी तक किया गया। पहली बार International film festival of India को हाइब्रिड मोड में किया गया, यानी कुछ वर्चुअल और कुछ था आपका, अ, फिजिकल। इंडिया का ओल्डेस्ट, इंडिया का क्या, एशिया का ओल्डेस्ट है और बिगेस्ट फेस्टिवल है इंटरनेशनल फिल्म फेस्टिवल। हर वर्ष गोवा में ऑर्गेनाइज किया जाता है। इस बार फिफ्टी फर्स्ट इक्यावनवा एडिशन था और फोकस कंट्री थी, कौन सी थी? बांग्लादेश। बांग्लादेश इस बार की फोकस कंट्री थी। I I F F I international film festival of India 1992 से इसकी स्थापना हुई थी या फिर शुरुआत हुई थी। गोवा में ऑर्गेनाइज किया जाता है और इस मैप का यहाँ पे कोई यूज़ नहीं है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, किस कंट्री में वेनेडियम के लार्जेस्ट डिपॉजिट हैं, यानी सबसे ज़्यादा वेनेडियम कहाँ पाया जाता है? तो चाइना में सबसे ज़्यादा डिपॉजिट हैं वेनेडियम के। चर्चा में इसलिए है क्योंकि रिसेंटली इंडिया के जो अरुणाचल प्रदेश है वहाँ पर वेनेडियम के डिपॉजिट्स की घोषणा की गई है, यानी कि हो सकता है कि यहाँ पे वेनेडियम पाया जाए। तो वेनेडियम क्या होता है? स्टील और टाइटेनियम, इसको मजबूत करने में वेनेडियम यूज़ किया जाता है। इंडिया में कुछ खास होता नहीं है, हम लोग बेसिकली इंपोर्ट करते हैं वेनेडियम को। पहली बार ऐसा हुआ है कि अरुणाचल प्रदेश में वेनेडियम के डिपॉजिट्स पाए जाने की संभावना है, यहाँ पे देखिएगा। बाकी अगर पाया जाएगा तो पता चलेगा। हालांकि कुछ भाग मिला है जियोलॉजिकल सर्वे ऑफ इंडिया को, कहाँ पे? अरुणाचल प्रदेश में। वेनेडियम हार्ड होता है और ग्रे कलर का होता है, बाकी मेटल है, आपको पता ही होगा। 23 एटॉमिक नंबर है, जो कि पूछा नहीं जाएगा कभी एग्जाम में, लेकिन पूछा ही जाएगा कि लार्जेस्ट डिपॉजिट ऑफ वेनेडियम कहाँ पाए जाते हैं? चाइना में पाए जाते हैं। उसके बाद सेकंड रशिया में पाए जाते हैं, फिर साउथ अफ्रीका में। तो स्टील को मजबूत करने के लिए वेनेडियम यूज, यूज होता है। जियोलॉजिकल सर्वे ऑफ इंडिया की बात करें तो 1851 में इसकी स्थापना हुई थी। सेकंड ओल्डेस्ट ऑर्गेनाइजेशन है इंडिया का after survey of India. Survey of India 1767 बना था। जियोलॉजिकल सर्वे ऑफ इंडिया का हेडक्वार्टर है कोलकाता में। सीएमजी चेयरमैन मैनेजिंग डायरेक्टर कौन है? Ranjit Rath. Ministry of mines के तहत कार्य करता है जियोलॉजिकल सर्वे ऑफ इंडिया। ये आज की वीडियो, सॉरी ये नया क्वेश्चन है। ट्रेडिशनल मार्शल आर्ट फॉर्म को बूस्ट करने के लिए रिसेंटली कलारी पयट्टू एकेडमी को किस स्टेट गवर्नमेंट द्वारा सेटअप किया गया है? तो कलारी पयट्टू एकेडमी को रिसेंटली केरल में सेटअप किया गया। कहाँ पे? केरल, केरल में। देख लीजिए, केरल गवर्नमेंट ने ट्रेडिशनल मार्शल आर्ट फॉर्म को बूस्ट करने के लिए कलारी पयट्टू एकेडमी को सेटअप किया है। कलारी पयट्टू को कलारी कला के नाम से भी जाना जाता है। इंडिया की ओल्डेस्ट मार्शल आर्ट फॉर्म में से एक है। इंडिया की क्या वर्ल्ड की, मोस्टली केरल में ही प्रचलित है कलारी पयट्टू। अब कलारी पयट्टू एकेडमी कहाँ ओपन हो रही है? केरल में ही ओपन हो रही है, आप देखिएगा। कुछ समय पहले मैंने आपको पढ़ाया था कि जो फोर्थ खेलो इंडिया यूथ गेम 2021 में ऑर्गेनाइज होने हैं हरियाणा में, उसमें चार गेम्स का अनाउंसमेंट किया गया है, यानी चार गेमों को इंक्लूड किया जाएगा, चार खेलों को। उन चार खेलों में कलारी पयट्टू भी एक है। उसके अलावा तीन कौन से हैं? मलखम, गटका और थांगटा। तो कलारी पयट्टू केरल की मार्शल आर्ट फॉर्म है। केरल की बात करें, सीएम कौन है? पिनराई विजयन। गवर्नर कौन है? आरिफ मोहम्मद खान। और केरल ने बर्ड फ्लू को स्टेट डिजास्टर घोषित किया था। ये आज की वीडियो से क्वेश्चन है। आई होप कि आप इन दोनों का जवाब दे पाएंगे। सेला टनल अरुणाचल प्रदेश में है, सॉरी मैं पढ़ाना भूल गया। और मिलते हैं आपसे नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए take care, good bye and जय हिंद।